वार्ड नंबर छः से ब्लॉक समिति पद के लिए उम्मीदवार अ, मीनू कम्बोज जी इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। गांव Shakkarpura में इस वक्त हम मौजूद है। अ, महिला आरक्षित ये सीट है और यहाँ से उम्मीदवार हैं, इनसे आज बात करते हैं, तमाम इनके विचार आप सभी से साझा करते हैं। अ, मैम, A1 Haryana में बहुत बहुत स्वागत।
हाँ जी, नमस्कार मैम।
जी, तो फिलहाल आपको चुनाव चिन्ह मिल गया है, क्या कहेंगे, कौन सा है?
हाँ जी मैम, हमारा ढोलक का निशान है जी।
तो किस तरीके से ढोलक को जनता के पास पहुंचाएंगे?
हम बजा बजा कर सभी को बोल बोल कर अपना चुनाव चिन्ह बताएंगे।
ठीक है, तो अगर बात करें, जैसे आप महिला भी है, आपने चुनाव लड़ने का ये फैसला क्यों किया?
हमने गांव के विकास के लिए ये फैसला लिया है, जो हमारे गांव में कार्य रहते हैं और जो हम सभी अपने दिल से काम कर पाएंगे अच्छी तरह से।
हम्म। हम्म। तो जैसे आपने कहा गांव का विकास, तो किस विकास की आप बात कर रहे हैं?
जो भी हमारे गांव में गली नाले स्कूल में, जैसे मेडिकल नॉन मेडिकल, हम इस चीज़ के टीचर स्कूल में पूरा करना चाहते हैं।
हम्म।
और बच्चों की जैसे गांव में बसें वगैरह नहीं आती, लाइब्रेरी, जिम वगैरह, ये हम गांव में लाना चाहते हैं अपने में।
ठीक है, जैसे आप एक महिला हैं, महिलाओं के लिए क्या कुछ करने का विचार है?
हाँ जी। महिला, महिलाओं के लिए हम कोई भी किसी चीज़ की भी हमें कमी होगी तो हम वो पूरी करवाएंगे। अब जो भी हमारे सहयोग की ज़रूरत होगी अपने, हम अपने गांव वालों के साथ मिलकर ही सब कुछ करेंगे।
हम्म। ठीक है, जिस तरीके से अ, बात करें, जैसे जो आपके हस्बैंड हैं श्याम कंबोज जी, वो एक डॉक्टर है, ठीक है, इसके साथ ही वो एक समाज सेवी भी है, ठीक है, उनके गांव, उनके चर्चे गांव-गांव में है, लेकिन अब आप, आपके पास जिम्मेदारी है वो चार गांव की है, कौन-कौन से चार गांव?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। हमारे है लहरा थेड़, Shakkarpura और लखवाली ढाणी, नथुवाल।
हम्म। हम्म। ठीक है, तो ह- इन सभी गांव में किस तरीके से आपने विकास के लिए सोचा?
हाँ जी। चारों गांव में मैं खुलकर जो भी हमारे से सहयोग होगा हम करेंगे, जो हमारे, हमारे से नहीं होगा हम ऊपर सरकार तक लेके जाएंगे और हमारे ये चारों गांव का जो भी हक होगा हमें छीन कर भी लाना पड़ेगा तो हम सरकार से लेकर आएंगे।
हम्म। हम्म। ठीक है, तो जिस तरीके से आपने मसलों की बात की, जैसे गली मोहल्ले, ये बुनियादी चीज़ें हैं जो उपलब्ध कराने की ज़रूरत है।
हाँ जी। सबसे पहले जो हमारे गांव में ये गंदा पानी की निकासी नहीं है, सबसे पहले तो हम वो करेंगे।
हाँ।
यहाँ पर हम एक छोटा सा पार्क भी बनवाना चाहते हैं, सबसे पहले हमारी वो इच्छा है गांव की।
हम्म, हम्म।
और जो हमारी बेटियां पैदल वगैरह आते हैं, हम बसों का भी करेंगे अपनी तरफ से, बसों का पूरा प्रबंध करवाएंगे।
हम्म।
स्कूल में मेडिकल नॉन मेडिकल टीचर हम पूरा कर, पूरे करवाएंगे जो नहीं है।
ठीक है, और इसके अलावा एक नशे का मुद्दा बहुत गंभीर है, उसके लिए क्या कुछ किया जाएगा?
हाँ, बिल्कुल नशा हम बंद करवाना चाहते हैं। जो भी हमारी माताएं बहनें गांव में सहयोग कर रही हैं, हम उनका पूरा पूरा साथ देंगे।
ठीक है, फिलहाल चलिए मुद्दों की बात कर ली। इसके अगर हम बात करें आपकी चुनावी कैंपेन की, यात्रा वो कैसे चल रही है?
बिल्कुल सही है, हमें पूरा सहयोग मिल रहा है गांव वालों के साथ, जो भी गांव वाले चाहेंगे वही होगा।
हम्म। हम्म। अच्छा जी, तो कैसा सहयोग मिल रहा है? लोग आप तो, लोग आपको समझ पा रहे हैं?
बिल्कुल सही है, माताएं बहनें हमारे साथ हैं, सब कंधे से कंधा मिलाकर हम चलेंगे।
हम्म।
जो भी हमारे से जो भी हम करेंगे अपने गांव वालों की सलाह से ही करेंगे। हम सभी माताओं और बहनों बहनों को साथ मिलाकर ही हम चल पाए चलेंगे।
हम आप आने आने वाले पाँच साल में अपने गांव की इन चार गांव की तस्वीर बदलती हुई किस तरीके से देखना, क्या विकास हम देखेंगे आने वाले पाँच साल में?
हाँ जी। हाँ जी। हम पूरा चारों चारों के चारों गांव का हम फुल सहयोग करेंगे और पूरा ही विकास करवाएंगे।
ठीक है, एक बात है कि जैसे पहले तो आप जा रहे हैं डोर टू डोर प्रचार करें, लोगों से मिल रहे हैं, लेकिन अगर आप आने वाले वक्त में ब्लॉक समिति सदस्य बन जाती है, आपको सत्ता मिल जाती है, पावर मिल जाती है, क्या तब भी लोगों के बीच में रहेंगी?
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। बिल्कुल हम बीच में रहेंगे, हम मिलकर रहेंगे। जो भी हमारे गांव वाले गांव वालों से हम पूछ कर उनकी सलाह से ही हम सभी काम करेंगे।
कभी ये तो नहीं कि भी घर पे काम है ये,
ना ना ना, बिल्कुल भी नहीं। मेरा हस्बैंड है जो भी, वो भी समाज सेवी है और हम भी उनका पूरा कंधे से कंधा मिलाकर पूरा सहयोग करेंगे।
तो घर वालों से अलग अपना काम छोड़कर आप गांव वालों के लिए वक्त निकालेंगे?
बिल्कुल, हम अपनी दुकान भी हमें बंद करनी पड़ेगी तो हम अपने गांव के लिए अपनी दुकान भी बंद कर कर जाएंगे।
और किसी भी वक्त जैसे गांव में समस्या आती है, क्या आप अवेलेबल रहेंगी?
बिल्कुल, चाहे हमारे को रात को कोई बारह बजे बुलाए चाहे एक बजे बुलाए, हम पहले भी जाते हैं और हम अब भी जाएंगे।
अच्छा, ऐसा कोई ज़रिए जिस तरीके से लोग और आपसे आर, आराम से आसानी से कांटेक्ट कर सके, मिल सके?
बिल्कुल, हम मैं सभी के बीच में रहूँगी, ऐसी कोई वो नहीं है।
हम्म।
और मेरे हस्बैंड जी हर टाइम ही सब जन सेवा में सहयोग करते हैं और हम अब भी पूरे पूरा उनका सहयोग करेंगे।
हम्म। चलिए, बहुत अच्छी बात है, वादे बड़े बड़े हैं, आप देखने वाली बात। अच्छा, एक बात मैं जानना चाहूँगी, कितना टाइम हम आपसे लें कि इतने वक्त में हम कुछ ना कुछ बदलाव आने वाले वक्त में गांव में, इन चार गांव में देख सकते हैं, कितना वक्त लें हम?
हाँ जी। देखो जी, हम अगर हम जीत जाते हैं तो हम जल्दी से जल्दी ही हमारे कैबिनेट मंत्री हैं जो अपने चारों गांव के लिए हमें जो छीन कर भी लाना पड़ेगा तो हम अपने गांव के लिए छीन कर भी लाएंगे।
आपकी जब आपके ब्लॉक समिति सदस्य बन जाएगी तो क्या प्राथमिकता क्या कुछ रहेगी आपकी, पहला काम क्या करेंगी?
कितनी कितनी बीमारियां फैल रही हैं गांव में, आस पड़ोस बहुत बीमारियां इस गंदे पानी के कारण बहुत ज़्यादा बीमारियां फैलती है। पहले सबसे ये भूलेगी, ये बहू है मैं सास हूँ, हम इसको याद करवाएंगे भी ये काम आपने पहले की करना है और करेगी भी सही, करती भी आ रही है, आगे भी करेगी।
हाँ जी। चलिए। हम्म। हाँ जी। चलिए ठीक है, ये बहुत अच्छी बात है, सास बहू का जो ये तालमेल है काफ़ी अच्छा है। अच्छा मैम, ये बताइए कि जब घर कौन संभालेगा फिर अगर ये तो निकल जाएगी काम पे?
घर सुबह उठकर जल्दी संभाल लेगी, चलेगी जनता के साथ, चलेगी क्यों ना, हम लेके चलेंगे इसको, चलना ही पड़ेगा इसको, पहले भी चलती है।
हाँ जी। हाँ जी। अच्छा जी। ठीक है, आप भी जाएंगी?
जाऊंगी, जहाँ बहू जाएंगी सास तो जा ही जाएगी, जाऊंगी मैं भी।
हम्म। जी। चलिए, इतनी अच्छी सास कि हर किसी को मिले।
हाँ।
अच्छा, यहाँ और भी लोग हैं, उनसे बात करना चाहेंगे जो इनका इतने संघर्ष के साथी हैं। हाँ जी, क्या कहेंगी आप मीनू जी में ऐसी क्या खास बात है जो आप इनके साथ चल रही हैं?
क्योंकि ये अच्छे उम्मीदवार हैं, इनके साथ सही है, हम इनसे बात कर सकते हैं भी, इसलिए हम इनके साथ हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है जी।
ये बताइए, आप अपना वक्त निकाल कर जो इनके साथ है, ठीक है, आप बताएंगी कि अपना वक्त निकाल कर इनके साथ आ रही है?
हाँ जी, क्यों नहीं जी, अपना वक्त निकालेंगे, हमारे पास वक्त भी है।
हम्म। हाँ जी।
घर के काम करके हम इसके साथ ही हैं।
ठीक है, आप भी सेवा में लगी रहेंगी?
हाँ जी, ज़रूर जी।
घर वाले कुछ नहीं कहेंगे?
ये नहीं कर, नहीं जी, कुछ नहीं कहेंगे।
क्या कहे
कुछ नहीं कहेंगे?
नहीं कहते घर वाले हमारे साथ हैं, हम घर वालों के साथ हैं।
नहीं नहीं नहीं, घर वाले क्या कहेंगे।
चलिए, ये बहुत
क्या कहेंगे?
घर वाले
अच्छी आप अपना घर से वक्त निकाल के मीनू जी के साथ है, क्या वजह है?
क्योंकि इन्होंने पहले भी जब बिना उम्मीदवार के थे तब भी इन्होंने बहुत सारे काम किए थे। अब भी हमें विश्वास है कि ये बहुत सारा गांव का विकास करेंगे, काम करेंगे। जो भी इन्होंने किया है, कहा है कि जो ये गांव की पानी की निकासी निकालेंगे, ये साफ़ सफाई करेंगे ताकि लोगों लोग बीमार ना पड़ें, तो इसी वजह से हम इनके साथ हैं, इनका पूरा सपोर्ट करेंगे, इनके साथ रहेंगे।
हम्म। हम्म। ठीक है, महिलाओं की जो कुछ उम्मीद है, लगता है उन पर खरी उतर पाएंगी?
हाँ ज़रूर, ज़रूर उतरेंगे जी।
जिस उम्मीद से आपने इन्हें खड़ा किया है, आपकी उम्मीदों पर?
हाँ जी, ज़रूर उतरेंगे, क्यों नहीं उतरेंगे जी।
अगर नहीं उतरे फिर क्या करेंगे?
क्यों नहीं उतरेंगे, उतरेंगे,
उतारेंगे इसको, उतरेगी क्यों नहीं?
ठीक है, चलिए ठीक है, उम्मीद है कि गांव में ये विकास देखने को मिलेगा जिसका इन्होंने वादा किया है और इनके सभी साथी है वो भी इनका साथ देने के लिए पूरे तैयार है और कहते हैं कि अगर ये काम नहीं करेगी तो हम इनसे काम करवाएंगे।
उतरेंगे क्यों नहीं, हाँ जी ज़रूर।
अब देखने वाली बात होगी कि जब इन्हें सत्ता मिलती है, पावर मिलती है, इन सभी गांव की जिम्मेदारी मिलती है, तब इन गांव में कितना विकास देखने को मिलेगा। इनका कहना है कि जो गांव की साफ़ सफाई का काम है वो प्रायोरिटी से किया जाएगा और आने वाले वक्त में बदलती हुई तस्वीर इन सभी गांव की देखने को मिलेगी। फिलहाल अगर आपको इनके विचार पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।
लेटेस्ट वीडियोस के लिए अभी सब्सक्राइब करें A1 Haryana को और प्रेस करें बेल आइकन ताकि सभी अपडेट्स आपको मिले सबसे पहले।